हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम गणित का संपूर्ण हल देखने वाले हैं। फ्रेंड्स, ये एक प्रकार का 2024 के लिए वायरल पेपर है। 27 फरवरी को इस पेपर में से मैक्सिमम सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा, तो आप इस पेपर का संपूर्ण हल आप जरूर देखें। चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आप सभी को इसके निर्देश के बारे में और समय के बारे में आप सभी को पहले से पता है। आपको प्रत्येक पेपर में आप सभी को बताए हैं कि आपका जो समय रहता है 3 घंटा पूरा 3 घंटा 15 मिनट का समय मिलेगा। 15 मिनट जो होता है इस प्रश्न पत्र को समय पढ़ने के लिए समय दिया जाता है और 70 नंबर का पूरा पूर्णांक रहता है। ठीक है, तो आप सभी को इसके निर्देश के बारे में आप सभी पहले से जान रहे होंगे। सिर्फ एक बार निर्देश आप सभी को दिखा देते हैं, बस निर्देश देख लीजिए। निर्देश के बारे में आप सभी को बता दिए हैं। चलिए आपका समय न गंवाते हुए सीधे प्रश्न को हल करते हैं। ठीक है, तो आपके सामने पहला नंबर का प्रश्न है। देखिए यहाँ से स्टार्ट होता है खंड अ, जिसमें 20 बहुविकल्पी प्रश्न है और साथ में आप सभी को लॉन्ग क्वेश्चन भी कराने वाले हैं, तो आप वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। आपके सामने पहला नंबर का सवाल है कि किन्हीं दो धनात्मक पूर्णांक को ए और बी के लिए है। ये तो फार्मूला आप सभी को पता होगा कि पहली संख्या बराबर दूसरी संख्या, मतलब पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मसा गुणे लसा होता है। तो यहाँ पे ऑप्शन में देखिए मसा गुणे लसा कहाँ पे दिया है, तो देखिए इसमें देखेंगे तो मसा ए दिया तो ये वाला ऑप्शन तो हो नहीं सकता है, लसा सिर्फ दिया तो ये वाला ऑप्शन भी नहीं होगा। यहाँ मसा और लसा दिया लेकिन यहाँ पे ए और बी इधर तो दिया नहीं है, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा आपका। यहाँ पे देखिए पहली संख्या है और दूसरी संख्या, इधर मसा और गुणे लसा है, इसका मतलब इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा आपका। देखिए इसका फार्मूला जो होता है, पहली संख्या यानी पहली संख्या होती है दूसरी संख्या, पहली संख्या गुणे दूसरी संख्या बराबर मसा गुणे लसा होता है, तो इसको याद रखिएगा। ठीक है, इस पर आपका मैं सवाल 2024 में 100% इस फार्मूला पे सवाल जरूर देगा। ठीक है, या डायरेक्ट आपको ये फार्मूला ही पूछ लिया जाएगा। तो चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। आपका दूसरा नंबर का सवाल है कि एक शून्येतर परिमेय संख्या एक एवं अपरिमेय संख्या का भागफल होता है। देखिए शून्येतर परिमेय संख्या का मतलब कोई भी अंक ले लीजिए, जैसे 2 है, 2 में क्या करते हैं, एक अपरिमेय संख्या से भाग देते हैं। अपरिमेय मतलब होता है कि जैसे करड़ी में 3 हो गया, करड़ी में 2 हो गया, करड़ी में 5, जिसका वर्गमूल आसानी से नहीं निकल पाता है वो अपरिमेय संख्या के अंतर्गत आता है। जैसे आप करड़ी 3 का भाग देंगे तो संख्या पूरा क्या कहलाएगा आपका, एक अपरिमेय संख्या ही कहलाएगा ना। तो इसका मतलब सीधे सीधे याद रखिए कि एक शून्येतर परिमेय संख्या में यदि एक अपरिमेय संख्या का आप भाग देते हैं तो हमेशा सदैव क्या मिलता है आपको, अपरिमेय संख्या ही मिलता है। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला सही जवाब होगा। ठीक है, आपके सामने देखिए अगला नंबर का सवाल है, इस सवाल को देखिए आप कैसे करेंगे। तीसरा नंबर का देखिए यदि m बराबर 5 है और n बराबर m plus 7 है तो करणी में m square plus n square का मान ज्ञात करना है। तो देखिए इस सवाल को आप कैसे करेंगे, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। देखिए यहाँ पे n बराबर कितना लिखा है, m plus 7 है। तो देखिए यहाँ पे m का मान दिया है तो यहाँ से n का मान ज्ञात कर लेते हैं। तो n बराबर कितना हो जाएगा, m बराबर आप क्या करेंगे कि यहाँ पे m की जगह देखिए m का मान 5 है तो यहाँ पे m की जगह 5 रखिए और प्लस 7 कर लीजिए, कितना हो जाएगा 7 5 12। n का मान हुआ इतना, तो आपको इसका मान ज्ञात करना है। तो देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, m square plus n square, ठीक है। यहाँ पे करणी में m की जगह कितना है, m की जगह 5 है तो 5 का स्क्वायर कर लीजिए, प्लस n की जगह 12 है तो 12 का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब देखिए 5 के स्क्वायर 25 होगा और 12 के स्क्वायर 144 होगा, ठीक है। अब यहाँ पे जोड़ लीजिए, देखिए जोड़ेंगे 144 में 25 तो 169 हो जाएगा, ठीक है। अब 169 का वर्गमूल आप सभी को पता है कि 13 होता है, तो इसका कितना मान आया, करणी में m square plus n square का मान आ जाएगा 13। चलिए इसमें देखते हैं 13 कहाँ पे दिया है, तो यहाँ पे देखेंगे 13 आपका ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था। आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, देखिए चौथा नंबर का, कि किसी परिमेय संख्या के समतुल्य परिमेय संख्या होता है, ठीक है। तो कोई भी एक परिमेय संख्या है उसके जो समतुल्य परिमेय संख्या होता है अनंत होता है, यानी कि उसको अपरिभाषित कहते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। जैसे कोई भी 1/2 ले लेंगे, इसका समतुल्य ज्ञात करेंगे, जैसे 1/2 है तो इसमें क्या करेंगे, 2 से गुणा कर लेंगे तो कितना हो जाएगा, 2/4 हो जाएगा। फिर 1/2 में आप 3 से गुणा करेंगे अंश और हर में, तो इसे क्या करते हैं, तो देखिए 3 के 3, 3 दूना के 6, ये सभी समतुल्य परिमेय संख्या है, तो ये अनंत तक चलता चला जाएगा ना। तो इसका क्या सही जवाब क्या हो जाएगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इसका मतलब किसी परिमेय संख्या के समतुल्य जो परिमेय संख्या होता है अपरिभाषित अर्थात अनंत होता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। पांचवा नंबर का देखिए, a1x plus b1y plus c1 equal to 0 तथा a2x plus b2y plus c2 equal to 0 दो रैखिक समीकरण है। यदि a1 upon a2 बराबर b1 upon b2 बराबर c1 upon c2 हो तो ये क्या होगा, ये रेखाएं समांतर होगा या रेखाएं संपाती होगा या रेखाएं प्रतिच्छेद करती है या इनमें से कोई नहीं। देखिए ये डायरेक्ट आपको दो चर वाले रैखिक समीकरण में तीन कंडीशन बनता है जो आप सभी को बताए हैं। तो देखिए जब a1 upon a2 बराबर b1 upon b2 बराबर c1 upon c2 जब रहता है तो क्या होता है कि जो दोनों रेखाएं संपाती होती है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला। संपाती का मतलब होता है कि जैसे एक रेखा ये है, इस पर दूसरी रेखा जो रहता है इसी के ऊपर रहेगा, यानी कि एक रेखा ये है तो उसकी दूसरी रेखा भी इसी के ऊपर रहता है, तो उसे बोलते हैं संपाती रेखाएं। तो इसे भी आप ध्यान दीजिएगा, इस प्रकार से भी आपके बोर्ड के एग्जाम में प्रश्न आते हैं और 2024 के बोर्ड के एग्जाम में इसी प्रकार के मैक्सिमम सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा। इस पेपर का आप संपूर्ण हल जरूर आप देखिएगा, इसमें से मैक्सिमम सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में मिलने वाले हैं फ्रेंड्स, ठीक है।
देखिए छठवां नंबर का क्या है कि किसी संख्या का 1/3 भाग 21 के बराबर है तो संख्या ज्ञात कीजिए। देखिए इस प्रकार के सवाल को आप कैसे लगाएंगे। मान देखिए यहाँ पे क्या दिया है कि संख्या दिया है, तो संख्या आपका क्या है, मान लेते हैं कि माना आपके पास जो संख्या एक रहा होगा वो यक्स रहा होगा, ठीक है। अब ये कह रहा है कि किसी संख्या का तिहाई भाग, तिहाई भाग का मतलब यक्स में 3 का भाग दे देंगे, यानी कि क्या करेंगे यक्स में 3 का भाग देंगे तो इसे तिहाई भाग बोलते हैं। और तिहाई भाग किसके बराबर है, 21 के बराबर है। अब 3 का इधर गुणा कर लीजिए, देखिए 3 का गुणा करेंगे तो 3 1 3, 3 दूना के 6, यानी कि यक्स का मान यानी कि संख्या आपका कितना रहा होगा 63। जब भी आपकी संख्या 63 रहा होगा तो उसका तिहाई भाग कितना होगा, 21 के बराबर हो जाएगा। ये सवाल आपको समझ में आ गया होगा। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए सातवां नंबर का सवाल क्या है आपके सामने, यदि द्विघात समीकरण x² plus 2x minus p बराबर 0 का एक मूल -2 हो तो p का मान ज्ञात करना है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत सिंपल सवाल है। मूल देने का मतलब होता है कि यक्स का मान दिया है, ठीक है, और इस समीकरण में जहाँ पे यक्स है वहाँ पे क्या रखना है आपको, -2 रखना है। तो आपका देखिए सवाल क्या है कि x² plus 2x minus p बराबर क्या, 0। अब यहाँ पे क्या करेंगे, जहाँ पे यक्स वहाँ पे -2 रखेंगे, -2 का स्क्वायर प्लस 2 गुणे यक्स की जगह क्या करेंगे, -2 रखेंगे और माइनस पी बराबर 0। इसको हल कर लीजिए। देखिए -2 का स्क्वायर करेंगे तो 2 का 4 हो जाएगा, 2 दूना के 4 होगा, लेकिन प्लस माइनस का गुणा करेंगे माइनस हो जाएगा, माइनस पी बराबर 0, 4 में 4 गया 0, माइनस पी बराबर 0। पी को इधर लाएंगे तो पी जब इधर आ गया तो ये चिन्ह बदल जाता है तो पी हो जाएगा आपका, पी का मान क्या हो जाएगा, पी का मान 0 आ जाएगा। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं, आपसे पी का मान ही पूछा था, जब पी का मान पूछा तो पी का मान 0 आया है। ऑप्शन देखिए ऑप्शन ए वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। आठवां नंबर का देखिए सवाल क्या है कि दो त्रिभुजों के क्षेत्रफलों का अनुपात उनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर हो तो इन त्रिभुजों को होंगे, यानी ये त्रिभुज क्या होंगे, जैसे समबाहु हो जाएंगे, विषमबाहु होगा, समरूप होगा या समद्विबाहु होगा। देखिए आप लोग थेल्स पर में आप सभी को पढ़ाएंगे, जब इस प्रकार से त्रिभुज होता है इसमें एक और त्रिभुज बना देते हैं, यानी इस त्रिभुज का जो क्षेत्रफल है और पूरे बड़े वाले त्रिभुज का क्षेत्रफल का अनुपात जो होता है इसके भुजा के वर्ग के अनुपात के जब बराबर होता है तो दोनों त्रिभुज क्या कहलाते हैं, समरूप त्रिभुज कहलाते हैं। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये सवाल में तो ज़्यादा आपको दिमाग लगाना नहीं था। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर 9 नंबर का सवाल क्या है कि यक्स अक्ष पर स्थित एवं बिंदु 2, -5 तथा -2, 9 से समदूरस्थ है, बिंदु के निर्देशांक ज्ञात कीजिए। अब देखिए ये सवाल आप कैसे लगाएंगे, बिंदु के निर्देशांक भी पूछ दिया है और सवाल बहुत सिंपल है, थोड़ा सा लगाने लगाने में हो सकता है कि थोड़ा लॉन्ग पड़े, लेकिन सवाल बहुत ज़्यादा सिंपल है। जैसे देखिए, कहने का मतलब कि ये एक रेखा है, इस पर दो बिंदु, मान लीजिए ए बिंदु ये है और बी बिंदु है, इसका क्या दिया है 2, -5, एक दिया है -2, 9, ठीक है। और यक्स अक्ष पर स्थित है, तो यक्स अक्ष पर स्थित होने का मतलब कि y का मान उस समय क्या होता है, जीरो होता है। और ये बिंदु यहाँ पे हम ले लेते हैं P और P का ले लेते हैं। देखिए y का मान क्या हो जाएगा जीरो, तो यक्स का मान मान लेते हैं कि यक्स रहा होगा और y की जगह पे जीरो हो जाएगा, यानी इसका जो निर्देशांक होगा यक्स का मान जीरो होगा। और ये क्या है, जो ये P वाला बिंदु है समदूरस्थ है। समदूरस्थ का मतलब ये होता है A से P की दूरी और B से P की दूरी आपस में बराबर होगा, तब उसे बोलते हैं समदूरस्थ। तो देखिए इसको कैसे हल करेंगे और इसके निर्देशांक को कैसे पता करेंगे। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, यक्स का मान ज्ञात करना है। तो आप क्या करेंगे, दो बिंदु के बीच की दूरी वाला फार्मूला लगाएंगे। तो देखिए दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला क्या होता है आप सभी को बता देते हैं, बार बार बताएं। आप यदि जितने भी पेपर हल कराए हैं, यदि आप उतना पेपर हल किए होंगे तो ये सवाल आप सभी के लिए बहुत ज़्यादा सिंपल लग रहा होगा, ठीक है। दो बिंदु के बीच की दूरी का फार्मूला देखिए क्या होता है, अंडर रूट में x1 minus x2 का होल स्क्वायर होता है और प्लस करके y1 minus y2 का होल स्क्वायर, ये फार्मूला होता है, ये अंडर रूट में पूरा है, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे, इसे क्रम से मान लेंगे, इसे x1 मान लीजिए, इसे y1, इसे x2, इसे y2, इसे x3, इसे y3, इस तरह क्रम से मान लेंगे। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि ये सवाल में दिया है समदूरस्थ, इसका मतलब AP के बीच की दूरी, AP की दूरी बराबर होगा किसके, PB के बीच की दूरी, ठीक है। तो AP की दूरी यानी ये दूरी और ये दूरी आपस में बराबर है, तो दूरी वाला फार्मूला लगा दीजिए अंडर रूट में। देखिए AP के बीच की दूरी मतलब x1 minus x2, यानी 2 में से x घटाएंगे, जैसे बता रहे उसी तरह लगाइएगा, 2 में से x, 2 minus x का होल स्क्वायर हो जाएगा, प्लस अब -5 में से क्या करेंगे, -5 में से x को घटाएंगे, स्क्वायर है तो स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब -5 में से ये क्या है, y का मान 0, तो यहाँ पे 0 रखेंगे, ठीक है, बराबर रूट में। अब यहाँ से x2 में से x3 घटाएंगे, यानी x, देखिए ये माइनस फार्मूला में ये सवाल में माइनस है तो ये माइनस माइनस क्या कर देगा, इसको प्लस कर देगा, यहाँ पे होल स्क्वायर बना लीजिए, प्लस यहाँ पे क्या है 0 माइनस ये 9 है तो 9 कर लीजिए, होल स्क्वायर कर लीजिए। और अब बस इसी को हल करके यक्स का मान आप ज्ञात कर लीजिए। देखिए जब दोनों पक्षों में करड़ी रहता है ना, तो यहाँ पे लिख लेंगे दोनों पक्षों का वर्गमूल लेने, अरे वर्ग लेने पर दोनों पक्षों का वर्ग ले लीजिए। जब दोनों पक्षों का देखिए यहाँ पे वर्ग लेंगे, जब वर्ग करेंगे तो ये करड़ी हट जाएगा और आपको बचेगा कितना, 2 माइनस यक्स का होल स्क्वायर बचेगा, प्लस ये -5 में से 0 जाएगा तो -5 का स्क्वायर बचेगा, और यहाँ पे क्या हो जाएगा, करड़ी हटेगा तो यक्स प्लस 2 का स्क्वायर हो जाएगा, यह घटेगा तो -9 का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, हो गया इतना। अब देखिए अब आपको क्या करना है, ठीक है, अब आपको करना क्या है कि इसको देखिए यहाँ पे लिखिए या विस्तार कर लीजिए इसका ना, ए माइनस बी का होल स्क्वायर पे विस्तार कर लीजिए। देखिए ए का स्क्वायर माइनस बी का स्क्वायर पे विस्तार करेंगे तो ए का स्क्वायर मतलब 2 का स्क्वायर करेंगे 4 plus x square minus 2ab यानी 2 दूना के 4x हो जाएगा, ठीक है। फिर इसके बाद देखिए प्लस से माइनस 5 के स्क्वायर करेंगे तो 50 25 हो जाएगा। यहाँ पे देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर आ रहा है तो a square plus b square इस रूप में करेंगे तो ए स्क्वायर मतलब यक्स की स्क्वायर 2 का स्क्वायर करेंगे 4 हो जाएगा, प्लस 2ab 2 दूना के 4x हो जाएगा, ठीक है। और माइनस 9 का स्क्वायर करेंगे तो 9 9 81 हो जाएगा। देखिए इस पक्ष में यक्स स्क्वायर तो यक्स स्क्वायर से यक्स स्क्वायर कट जाएगा, 4 है तो 4 से 4 कट जाएगा, ठीक है। अब देखिए माइनस 4x तो माइनस 4x कीजिए, इधर प्लस 4x तो इसे पक्षांतर करेंगे तो माइनस 4x हो जाएगा। ये देखिए इस साइड में 81 तो 81 रहने दीजिए, 25 को इस साइड लाए तो माइनस 25 हो जाएगा। अब देखिए माइनस 4x minus 4x तो माइनस 8x हो जाएगा। यहाँ से घटा लीजिए तो यहाँ से क्या बचेगा, 81 में से 25 घटाइए यानी 11 में से 5 गया 6 और 7 में से 2 गया, 7 में से 2 गया 5 हो जाएगा, ठीक है। यक्स बराबर कितना हो जाएगा 56 माइनस 8 को पक्षांतर करेंगे तो बटा में माइनस 8 हो जाएगा, 8 7 56। यक्स बराबर देखिए माइनस है तो माइनस 7 हो जाएगा, तो यक्स का मान कितना आया माइनस 7। आपको निर्देशांक के रूप में बताना तो निर्देशांक कैसे लिखते हैं, यक्स कामा 0 लिख, यक्स कामा वाई लिखते हैं। देखिए यक्स का मान माइनस 7 आया है और वाई का मान यहाँ पे कितना मान थे 0 ना, यहाँ पे क्या लिखेंगे 0, तो माइनस 7 कामा 0, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा माइनस 7 कामा 0। तो यहाँ पे देखिए माइनस 7 कामा 0 कहाँ पे दिया, तो ये बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। इस सवाल को आपको ऐसे लगाना था, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, इसमें आपको कुछ नहीं करना, बस सवाल पढ़िए आंसर दीजिए। देखिए कैसे आंसर देंगे, बस आप देखते रहिए। त्रिभुज ABC का एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें AB बराबर AC है, यानी कि जब दो भुजाएं आपस में बराबर होता है और त्रिभुज कौन सा दिया है समद्विबाहु, यानी कि इस प्रकार से त्रिभुज है। देखिए ABC, इसमें दो भुजाएं आपस में बराबर दिया, AB बराबर दिया AC के, तो इसके सामने का कोण यानी कि AC के सामने का कोण ये है और AB के सामने का कोण ये है। जब भुजाएं आपस में बराबर होता है तो कोण भी आपस में बराबर होता है। यहाँ पे देखिए कोण कहाँ पे बराबर होती है, यही दिया है कोण बी बराबर कोण सी, तो इसका सही जवाब क्या होगा सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। बिना लगाए भी इसका आंसर आप आसानी से दे सकते थे। तो देखिए ये इंग्लिश में है, आपका हिंदी में लगाना तो ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा सी, चाहे इंग्लिश में लगाए चाहे हिंदी में, आपका आंसर एक ही रहता है, बदलता नहीं है, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है, त्रिभुज ABC में AB बराबर 6 कौड़ी में 3 सेंटीमीटर, AC बराबर 12 सेंटीमीटर, BC बराबर 6 सेंटीमीटर, तो कोण बी होगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको जब भी इस प्रकार से सवाल दे और इसमें कोण पूछे तो आप बिना हल किए भी इसका आंसर डायरेक्ट बता सकते हैं और इसका आंसर हमेशा 90 अंश होता है। अब देखिए आपको डायरेक्ट तो बता दिए कि इसका आंसर 90 अंश होगा, लेकिन होगा कैसे आप ये देख लीजिए, ठीक है। जब भी ऐसे सवाल पूछे डायरेक्ट आप 90 अंश पे लगाइएगा। अब ये सवाल होगा कैसे आपको बता रहे हैं।
देखिए इसमें देखिए 6 कड़ी 3 और 12 और 6, इन तीनों भुजा में देखें सबसे बड़ी भुजा क्या है, 12 है। तो आप क्या करेंगे, 12 के स्क्वायर लिखेंगे बराबर जो दो छोटी भुजा होगा, जैसे ये एक छोटी भुजा एक छोटी भुजा, ये इन दोनों का वर्ग करके देखेंगे कि ये 12 के स्क्वायर के बराबर आ रहा है कि नहीं। यदि 12 का स्क्वायर के बराबर आएगा तो तुरंत सिद्ध हो जाएगा पाइथागोरस प्रमेय के नियम के अनुसार समकोण त्रिभुज होगा। समकोण त्रिभुज में एक कोण 90 अंश का होता है। देखिए यहाँ पे क्या है, 6 कड़ी में 3 है, यानी 6 कड़ी में 3 का स्क्वायर कर लीजिए प्लस 6 का स्क्वायर कर लीजिए और स्क्वायर करके देखिए दोनों पक्ष का मान बराबर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो 12 का स्क्वायर करेंगे तो 144 हो जाएगा, इसका स्क्वायर करेंगे देखिए 6 6 का 36, 36 में 3 का गुणा कर लेंगे कितना हो जाएगा, 108 हो जाएगा। गुणा करके देख लीजिएगा, यानी 6 कड़ी 3 का स्क्वायर करेंगे तो 108 होगा, 6 का स्क्वायर 36 हो जाएगा यानी 144। अब जोड़ लीजिए कितना हो जाएगा, 144। देखिए जब इस प्रकार से 144 144 दोनों पक्षों का मान बराबर आ जाएगा, ये पाइथागोरस प्रमेय के नियम के अनुसार यानी कि कर्ण का स्क्वायर बराबर आधार के स्क्वायर प्लस लंब के स्क्वायर के नियम से आता है। और जैसे ही दोनों पक्ष बराबर होता है वहाँ पे जो कोण पूछा रहता है उसका मान हमेशा सदैव 90 अंश का होता है। ठीक है, तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना रहता है, आप बिना लगाए भी इसका आंसर आसानी से बता सकते थे। ठीक है, चलिए अगले नंबर के क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए 12 नंबर के सवाल को देखते हैं कि एक समबाहु त्रिभुज ABC की भुजा 2A है, उसके प्रत्येक शीर्ष लंब की लंबाई होगी। अब यहाँ शीर्ष लंब की लंबाई आपको बताना है। देखिए कितना सिंपल से तरीका से आप लगा सकते हैं। पहले नंबर पे कौन सा त्रिभुज है, समबाहु है। समबाहु का मतलब क्या होता है कि जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर होती है। यहाँ पे नाम दे दीजिए ABC। यहाँ पे दिया है कि ABC जो समबाहु त्रिभुज है इसकी भुजा जो है 2A है। 2A का मतलब BC भी 2A है और AC भी 2A है और यहाँ पे 2A है। ठीक है, समबाहु का मतलब होता है कि जिसकी तीनों भुजाएं आपस में बराबर हो। यहाँ से पूछा है शीर्ष लंब। शीर्ष लंब का मतलब होता है कि शीर्ष से सामने वाले भुजा पे लंब डालेंगे और यहाँ पे इसका नाम D दे देंगे और यही आपका शीर्ष लंब हो जाएगा, यानी AD का मान बताना है आपको। देखिए जैसे ही लंब डालेंगे तो ये जो BC है इसको दो बराबर भाग में बांट देगा, तो 2A है तो आधा इधर आ जाएगा और आधा इधर हो जाएगा। यहाँ पे ये देखिए क्या हो जाएगा, लंब डालेंगे तो मतलब ये 90 अंश हो जाएगा, होगा कि नहीं होगा। अब देखिए जैसे ही 90 अंश होगा तो त्रिभुज देखिए ABD समकोण त्रिभुज होगा। कैसा सम त्रिभुज है, समकोण त्रिभुज है। ये समकोण त्रिभुज हो गया। समकोण त्रिभुज में आप सभी को पता है कि पाइथागोरस प्रमेय लगता है, यानी कि देखिए 90 अंश के सामने की भुजा ये है तो ये हो जाएगा कर्ण, यानी कर्ण का स्क्वायर। मतलब ये देखिए पाइथागोरस प्रमेय लगाएं, कर्ण का स्क्वायर बराबर होता है आधार का स्क्वायर प्लस लंब का स्क्वायर।
ये होता है। कर्ण क्या है, 2a है तो 2a का स्क्वायर कर लीजिए, और आधार क्या है तो आधार देखिए ये है, ए है तो ए का स्क्वायर कर लीजिए। लंब क्या है, लंब AD है यानी AD का स्क्वायर कर लीजिए। इसको ज्ञात करना है। देखिए इसको स्क्वायर करेंगे तो कितना होगा, 2 दूना के 4 ए स्क्वायर होगा, बराबर ए स्क्वायर प्लस AD है तो AD का स्क्वायर रहने दीजिए। अब यहाँ से देखिए ए स्क्वायर को पक्षांतर करेंगे 4a ए स्क्वायर आएगा तो माइनस ए स्क्वायर हो जाएगा और यहाँ पे AD का स्क्वायर हो जाएगा। ठीक है, अब घटा लीजिए, 4a square में से ए स्क्वायर घटेगा तो 3a square हो जाएगा, यहाँ पे AD square हो जाएगा। ठीक है, देखिए इधर AD पे जो स्क्वायर, इसको हटाने के लिए क्या करें, दोनों पक्षों का वर्गमूल निकालेंगे तो वर्गमूल निकालेंगे, देखिए ए स्क्वायर है तो ए बाहर आ जाएगा, कड़ी 3 का वर्गमूल नहीं निकलेगा तो 3 हो जाएगा। AD का स्क्वायर है तो ये क्या हो जाएगा AD, यानी AD का मान कितना आया आपका, एक कड़ी में 3। अब चलिए देखते हैं कि एक कड़ी में 3 दिया कहाँ पे है। यहाँ पे देखिए एक कड़ी में 3 यहाँ पे दिया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, ए वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस सवाल को इस प्रकार से आपको लगाना था। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है, 13 नंबर का। यदि साइन ए बराबर कास ए तो ए का मान ज्ञात कीजिए। देखिए जब भी इस प्रकार से सवाल आपसे पूछे और साइन ए का मान कास ए के बराबर दिया हो और ए का मान पूछा हो तो उसे याद रखिए कि ये दोनों कब बराबर होता है, जब कोण 45 अंश रहता है। कोण 45 अंश की दशा में साइन ए का मान कास ए के बराबर होता है। तो इसका सही जवाब क्या होगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। आप इसे बिना लगाए भी इस सवाल को लगा सकते थे। ठीक है, अब देखिए आपके सामने 14 नंबर का सवाल है और इसे आप कैसे लगाएंगे। यहाँ पे दिया ए का मान 30 अंश तो 1 plus tan square A upon 1 plus cot square A का मान ज्ञात करना है। और इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे, बस आप देखते रहिए, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, आप आसानी से लगा सकते हैं। यहाँ पे देखिए दिया है कि 1 plus tan square A upon 1 plus cot square A। अब आपको करना क्या है, बस करना क्या है कि कुछ नहीं करना, बस आप देखते रहिए। ए का मान कितना दिया, 30 दिया, तो यहाँ पे 30 अंश रख लीजिए, अपान 1 प्लस काट स्क्वायर ए का मान कितना दिया है तो जहाँ पे ए लिखा है वहाँ पे 30 रख लीजिए। अब इसका मान रख लीजिए 1 प्लस टेन 30 अंश का मान क्या होता है तो 1 बटा के करड़ी 3 होता है, स्क्वायर है तो इस पर स्क्वायर कर लीजिए, अपान 1 प्लस काट 30 अंश का मान कितना होता है तो टेन का उल्टा होता है यानी करड़ी में 3 का स्क्वायर कर लेंगे। अब इसको बस आप हल कर लीजिए। देखिए हल कैसे करेंगे, एक है तो एक रहने दीजिए, 1 बटा कड़ी 3 का स्क्वायर है तो देखिए 1 का स्क्वायर करेंगे 1 और कड़ी 3 का स्क्वायर करेंगे तो सिर्फ कड़ी हट जाएगा तो यहाँ बचेगा 3 अपान 1 प्लस इसी तरह कड़ी 3 का करेंगे तो सिर्फ 3 होगा। अब इसको जैसे आप हल कर सकते हैं हल कर लीजिए। देखिए 3 का 3 प्लस 1 बटा के 3 अपान 3 है कितना हो जाएगा 4 हो जाएगा।
अब यहाँ पे ध्यान दीजिए, 3 एक कितना हो जाएगा, 4 होगा अपान 3, और इसके बटा में क्या है, 4 है। जब ये बटा के बटा रहता है तो पलट जाता है। देखिए 4 बटा के 3, इसको समझने के लिए आप 1 ले सकते हैं। जब बटा के बटा रहता है तो नीचे वाला भिन्न पलट जाता है, तो गुणा का चिन्ह देंगे तो ये पलट जाएगा, यानी 1 बटा के 4 हो जाएगा, 4 से 4 कट जाएगा, यहाँ बचेगा कितना, 1 बटा के 3 बचेगा। तो इस सवाल को ऐसे लगाना था। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं कि 1/3 दिया है कि नहीं दिया है। तो ऑप्शन में देखेंगे तो डी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। ठीक है, तो 14 नंबर का सही जवाब क्या है, डी वाला ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। चलिए अगले नंबर 15 नंबर के सवाल को देखते हैं। आपके सामने देखिए 15 नंबर का सवाल क्या है, यदि एक गोले की त्रिज्या को दुगुना कर दिया जाए तो उसकी पृष्ठीय क्षेत्रफल में होने वाले प्रतिशत वृद्धि ज्ञात करना है। ठीक है, देखिए अब यहाँ पे गोला दिया है, ठीक है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे दिया क्या है, गोला दिया है ना, तो गोले की त्रिज्या, देखिए गोले की त्रिज्या हम मान लेते हैं आर। अब उसको क्या कर रहा है, जब गोले की त्रिज्या आर हो तो उस समय गोले के पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, पृष्ठीय क्षेत्रफल, और क्षेत्रफल को मान लीजिए ए मान लेते हैं तो A1 कर देते हैं। फार्मूला क्या था, 4 पाई are square होता है, ये होता है। अब आर की जगह क्या है, तो एक पहले वाला लिया रहा है तो इसको हम क्या कर लेते हैं, या आर रहने दीजिए ना, आर रहने दीजिए, A1 हो गया 4 पाई are square, ये फार्मूला होता है। अब क्या कर रहा है कि गोले की त्रिज्या को दुगना कर दे रहा है, गोले की त्रिज्या क्या हो जा रहा है, दुगना, यानी दुगना का मतलब हो जा रहा है 2r हो गया। ठीक है, दुगना का मतलब 2r हो गया। तो अब पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, इसका पृष्ठीय क्षेत्रफल कितना हो जाएगा, 4 पाई, अभी इस आर के जगह कितना रखेंगे, 2r का स्क्वायर हो जाएगा, इस पे स्क्वायर है तो स्क्वायर हो जाएगा। देखिए 4 पाई गुणा करेंगे 2 दूना के 4 are square हो जाएगा, हो गया कि नहीं हो गया। तो इसका मतलब कितना हुआ आपका, यहाँ पे ध्यान दीजिए आप, देखिए 4 चौक को 16 पाई are square हो गया। इसमें पूछ रहा है प्रतिशत कितनी की वृद्धि हुई, प्रतिशत में वृद्धि, देखिए प्रतिशत में वृद्धि कैसे निकालेंगे, प्रतिशत में वृद्धि यानी जो पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है उसमें प्रतिशत वृद्धि क्या होगा, तो देखिए जो ज़्यादा होता है उसमें से कम से घटाएंगे तभी तो पता चला कितना वृद्धि हो रहा है। यानी कि A2, इसको मान लीजिए क्या पृष्ठीय क्षेत्रफल, इसको A2 मान लेते हैं, जो यहाँ पे आया A2, तो A2 minus A1 upon A1, प्रतिशत बदलने के लिए बटा में A1 ले लेंगे और प्रतिशत बदलने के लिए हमेशा क्या करेंगे, 100 से इसमें गुणा कर लेते हैं। तो A2 का मान कितना रखे हैं, देखिए A2 का मान है 16 पाई are square minus A1 का मान कितना है, A1 का मान आपका है 4 पाई are स्क्वायर अपान, ठीक है, A1 का मान कितना है तो हर में क्या लेंगे, A1 का मान तो 4 पाई स्क्वायर गुणे 100 कर लेंगे। अब देखिए इसको हल कर लीजिए, देखिए 16 में से 4 जाएगा तो हो जाएगा 12 पाई are square अपान ये कितना हो जाएगा 4 पाई are square गुणे 100। देखिए पाई से पाई कट जाएगा, are square से are square का मान कट गया। देखिए 4 के 4, 4 3 12, और यहाँ पे 3 का गुणा 100 में करेंगे कितना हो जाएगा 300 हो जाएगा। और प्रतिशत में निकाल रहे हैं तो यहाँ पे प्रतिशत का चिन्ह लगा लेंगे। तो इस सवाल को आपको इस प्रकार से लगाना था तो कितना आंसर आ जाएगा 300% आ जाएगा। तो इसका सही जवाब देखिए 300% दिया है तो 300% यहाँ पे दिया है, तो इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, सी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का जो सवाल है 16 नंबर का, देखिए यहाँ ध्यान दीजिए। ठीक है, अब यहाँ पे दिया है कि दो वृत्तों के व्यासों का अनुपात, यानी व्यास का अनुपात दिया है 4:9 है। तो वृत्तों की परिधियों का अनुपात पूछ रहा है कि वृत्त के परिधियों के अनुपात क्या होगा। देखिए वृत्त जो होता है, वृत्त यहाँ पे ध्यान दीजिए, वृत्त का जो व्यास होता है, व्यास को माना जाता है डी से। तो यहाँ पे दो वृत्त हैं तो पहले वाले को D1 मान लेते हैं, दूसरे वाले को D2 मान लेते हैं। अनुपात में दिया है तो अनुपात का मतलब क्या होता है, 4:9 लिखा है तो इसे आप इस प्रकार से लिखते हैं 4/9, यानी कि अनुपात में देखेंगे तो इस प्रकार से होगा। तो वृत्त के व्यास का अनुपात जो होगा D1/D2 बराबर 4/9। उसमें पूछ रहा है कि वृत्त की परिधियों में अनुपात होगा, तो वृत्त की परिधियों में अनुपात पूछ रहा है तो देखिए वृत्त की परिधि का फार्मूला देखेंगे तो परिधि का फार्मूला होता है 2 पाई आर होता है। क्या होता है, 2 पाई आर. ठीक है, अब जब 2 पाई आर होता है तो यहाँ से त्रिज्या ज्ञात करेंगे। अब देखिए त्रिज्या क्या होता है, तो व्यास का आधा होता है, तो ऊपर वाला जो भाग है तो उसमें D1 में आप 2 का भाग दे दीजिए और नीचे जो D2 है उसमें भी 2 का भाग दे देंगे तो ये त्रिज्या के रूप में हो जाएगा। ठीक है, ये जब त्रिज्या के रूप में होगा तो 4/9 हो जाएगा। जैसे ही इसमें भाग देंगे D1 में तो ये R1 हो जाएगा बटा के R2 बराबर क्या हो जाएगा, 4/9 हो जाएगा। इसलिए कि आप सभी को पता है कि जो त्रिज्या, जो व्यास होता है, देखिए यहाँ पे लिख के बता देते हैं, जो व्यास होता है ना वो त्रिज्या का क्या होता है, दुगुना होता है, त्रिज्या का दुगुना। तो व्यास को डी से दिखा तो डी बराबर क्या हो जाएगा, 2 गुणे आर हो जाएगा। तो आर का मान ज्ञात करना है तो 2 को पक्षांतर करना है, डी बटा के 2 तो आर हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए, जहाँ पे डी बटा के 2 लिखा है वहाँ पे आप आर लिख सकते हैं। तो देखिए यहाँ डी बटा के 2 लिखा है तो यहाँ पे आर, तो D1 है तो ये R1 हो जाएगा, D2 बटा के 2 लिखा है तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, R2 हो जाएगा, और 4/9 है तो 4/9 इसी प्रकार से रहेगा। परिधियों का अनुपात पूछा है तो देखिए यहाँ पे परिधि वन कर लीजिए, यानी कि एक वृत्त का परिधि अपान दूसरे परिधि की परिधि, यहाँ 2 कर लीजिए, यानी दूसरे वृत्त की परिधि हो जाएगा। परिधि का फार्मूला 2 पाई क्या होता है, 2 पाई आर होता है। तो यहाँ पे परिधि 1 है तो यहाँ पे R1 हो जाएगा, 2 पाई R2 हो जाएगा। देखिए 2 से 2 कट जाएगा, पाई से पाई कट जाएगा, इसका मतलब R1 upon R2 हो जाएगा। और R1 upon R2 का मान है कितना, 4/9 है, यहाँ कितना हो जाएगा, 4/9 हो जाएगा। यानी परिधियों में अनुपात भी कितना होगा, 4:9 का होगा। इसका सही जवाब क्या हो जाएगा, 4:9, ठीक है। तो 4:9 देखिए ऑप्शन में, तो देखिए बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, आपको एकदम डिटेल में समझा रहे हैं तो थोड़ा समय लग रहा है, लेकिन आप इन सवालों को समझ लेंगे और अपने से लगाएंगे तो बहुत ही कम समय में लगा सकते हैं, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। अब इस सवाल को कैसे आप लगाएंगे, देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए कि निम्नलिखित सारणियों का माध्य। अब यहाँ पे बताना है कि ये सारणी दिया है और इसका माध्य ज्ञात करना है, तो आप किस प्रकार से ज्ञात करेंगे, ठीक है। अब देखिए जैसे इसका माध्य ज्ञात करना है तो देखिए इस सवाल को लगा के बताते हैं, डिटेल में समझ लीजिए। आपको ये सवाल लॉन्ग क्वेश्चन में पूछता है, बहुविकल्पी में पूछ लिया। लॉन्ग क्वेश्चन में 2 नंबर 4 नंबर का सवाल ये पूछता है और बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, ठीक है। देखिए यहाँ पे क्या होता है कि वर्ग अंतराल दिया है, अंतराल, वर्ग अंतराल के बाद क्या दिया है, यहाँ पे बारंबारता दिया है। क्या दिया है आपका, बारंबारता। बारंबारता को यफ से दिखाते हैं, तो चलिए देख लेते हैं और पूरा डिटेल में देखिए, एकदम समझ लीजिए। 2 नंबर 4 नंबर सब में पूछता है, ठीक है। वर्ग अंतराल कितना दिया, देखिए 0 से लेके 2 दिया है, और 2 से लेके 4 दिया है, 4 से लेके 6 दिया है, और 6 से लेके 8 और 8 से लेके 10 दिया है। ये इसकी बारंबारता है, ठीक है। ये हो गया आपका बारंबारता और ये वर्ग अंतराल हो गया। बारंबारता कितना है, देखिए पहले 3 दिया है, फिर 1 दिया है, फिर 5 दिया है, 4 है, 7 है। इतना करने के बाद जब इस तरह वर्ग अंतराल देता है तो मध्य बिंदु ज्ञात करना पड़ता है आपको, मध्य बिंदु। और मध्य बिंदु का मतलब होता है कि यक्स का मान ज्ञात करना है। यक्स का मतलब होता है L1 plus L2 बटा के 2 होता है, ठीक है। ये 2 है। L1 का मतलब क्या होता है कि L1 का मान इधर का होता है, L2 का मान इधर। L1 का मतलब निम्न सीमा, इधर के जितने भी मान है L1 है, इधर के जितने भी मान है L2 है। तो इन दोनों का देखिए 0 प्लस 2 बटा के 2 करेंगे तो कितना हो जाएगा, 2 बटा के 2 बराबर 1 हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए अब इसके बीच में वर्ग अंतराल देखिए, देखिए 2 में से 0 घटाएंगे 2 आएगा, 4 में से 2 घटाएंगे 2, 6 में से 4 घटाएंगे 2, 8 में 6 घटाएंगे 2, 10 में से 8 घटाएंगे 2। यानी कहने का मतलब जो है वर्ग अंतराल जो आपका आ रहा है सिर्फ 2 2 का आ रहा है, तो सिर्फ एक बार निकाल लेंगे और जो यहाँ पे मान आएगा इसमें 2 2 जोड़ते चले जाएंगे। तो देखिए 1 में 2 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 3, और 3 में 2 जोड़ेंगे तो 5, और 5 में 2 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 7, 7 में 2 जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 9। तो वर्ग अंतराल जो रहता है इसको जोड़ते चले जाते हैं। 2 2 क्यों जोड़े हैं, तो देखिए वर्ग अंतराल सिर्फ 2 2 का आया है, ठीक है। इतना आपको समझ में आ गया होगा। अब देखिए अगला स्टेप में क्या करते हैं कि एफ गुणे यक्स ज्ञात करते हैं, एफ गुणे यक्स। एफ का मान ये है, यक्स का मान ये, यानी कि 3 का गुणा 1 में करेंगे, देखिए 3 का गुणा तो 3 का ही 3 हो जाएगा, 1 का गुणा 3 में करेंगे 3 का 3 हो जाएगा, 5 का गुणा 5 में करेंगे 5 25 हो जाएगा, 4 गुणा 7 में करेंगे 4 7 28 हो जाएगा, और 7 का गुणा 9 तो 9 7 63 हो जाएगा। ठीक है, इतना कर लिए। अब देखिए आपको क्या करना है इसमें, और लॉन्ग क्वेश्चन भी पूछता है आपसे, बार बार बता रहे हैं कि लॉन्ग क्वेश्चन भी 2 नंबर 4 नंबर मतलब सेम टू सेम इसी तरह लगाना रहता है आपसे। अब देखिए अगला स्टेप में क्या करेंगे, सिग्मा एफ ज्ञात करेंगे। सिग्मा एफ का मतलब होता है इन सभी का योग। चलिए जोड़ लेते हैं, 3 1 4, 4 5 9, 9 और 4 13, 13 7 20, ये 20 हो गया। और यहाँ पे क्या करेंगे, सिग्मा एफ एक्स ज्ञात करेंगे, यानी इन सभी का योग करेंगे। देखिए कैसे करेंगे, तो 8 3 11, 11 5 16, 16 17 18 19 20 21 22, 22 को 2 हासिल 2 लग गया। देखिए 6 2 8, 8 2 10, 10 2 12, 122 हो गया। कुल मिला के 122 हो गया। समांतर माध्य पूछ रहा है, यानी कि माध्य आपसे पूछ रहा है, तो माध्य बराबर फार्मूला होता है सिग्मा एफ एक्स बटा के सिग्मा एफ, सिग्मा एफ एक्स मान आया 120 अपान सिग्मा कितना है 20 है, तो 20 कर लीजिए आप। ठीक है, अब इतना कर ली, अब भाग दे लीजिए। देखिए भाग कैसे देंगे आप, देखिए 2 1 10 बार में कटेगा, ये देखिए 2 6 12, 2 1 2, यानी कि 61 बटा के 10 आया। 1 0 है तो कितना लगाएंगे, देखिए 61 लिखेंगे, 1 0 का मतलब एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, यानी इसका कितना आया 6.1 आ गया। चलिए ऑप्शन को देखते हैं कि 6.1 दिया है कि नहीं, तो देखिए 6.1 यहाँ पे दिया, तो इसका सही जवाब क्या होगा, डी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। देखिए 6.1 आया तो 6.1 आपका यहाँ पे हो गया। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपका अगला नंबर जो 18 नंबर का है, किसी बारंबारता बंटन का माध्य दिया है 24.1 और बहुलक दिया है 28, तो उसका माध्यक होगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगा सकते हैं, बहुत आसान होता है, बस एक फार्मूला याद रहेगा, आप आसानी से लगा सकते हैं। देखिए फार्मूला क्या होता है कि बहुलक बराबर आपका होता है, बहुलक बराबर, ठीक है, बहुलक बराबर होता है 3 गुणे माध्यक माइनस 2 गुणे माध्य, ये फार्मूला हो गया। अब चलिए रखिए, बहुलक का मान 28 दिया तो यहाँ पे 28 रखिएगा, 3 गुणे माध्यक, माध्यक ज्ञात करना है तो माध्यक यहाँ पे रहने दीजिए, माइनस 2 गुणे माध्य कितना दिया है तो 24.1 दिया है, रख लीजिए। यहाँ पर हो जाएगा 28 बराबर 3 गुणे माध्यक, माध्यक माइनस, देखिए 2 1 2, 2 चौको 8, 2 दूना के 4, एक अंक पे दशमलव तो एक अंक पे दशमलव लगा लीजिए। देखिए यहाँ पे 28 है, ये माइनस है तो पक्षांतर करेंगे तो इससे हटा के प्लस हो जाएगा 48.2 3 गुणे माध्यक। ठीक है, अब यहाँ पे इसको हल कीजिए। देखिए 48.28 में 2 जोड़िए, देखिए 2.8 8 16 हो जाएगा, 4 2 6 1 7 हो जाएगा, 3 गुणे माध्यक।
ठीक है। अब 3 गुणा में पक्षांतर करेंगे तो यहाँ क्या करेंगे, बटा में 3 हो जाएगा, यहाँ पे लिखिए माध्यक। अब 3 का भाग दे लीजिएगा, ठीक है, 3 का भाग 76.2 में दीजिएगा। देखिए आप यहाँ पे देखिए भाग दे के आपको बता देते हैं। चलिए यहाँ पे 3 का भाग दे देते हैं 76.2 में, ठीक है। देखिए 3 दूना के 6 हो जाएगा, साथ में 6 का 1 6 हो जाएगा, ठीक है। 3 5 15, ठीक है। तो यहाँ घटाएंगे 6 में से 5 गया 1 कट गया, दशमलव यहाँ दशमलव यहाँ 2 3 चौक को 12 कट जाएगा, यानी कुल मिला कितना आया 25.4। तो अब देखिए आपका माध्यक जो आया है, आपका माध्यक आया 25.4। ऑप्शन में देखिए 25.4 कहाँ पे दिया है, तो ऑप्शन में ये सी वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को लगाना था, ठीक है। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है। देखिए यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया है कि 0 से 10 है, 10 से 20, 20 से 30, 30 से 40 और 40 से 50। फिर बारंबारता दिया है कि 11, 21, 23, 14, 5। उपर्युक्त बारंबारता बंटन के बहुलक वर्ग बताना है, जो कि सबसे ज़्यादा सिंपल होता है। देखिए बहुलक वाला जब भी सवाल पूछे आप सिंपल तरीका से लगा सकते हैं। जब इस प्रकार से देखेंगे तो देखेंगे बारंबारता में सबसे बड़ी संख्या कौन सा है। इसमें बारंबारता में देखेंगे सबसे बड़ी संख्या आपका 23 है, तो 23 के ऊपर देखिए ये दिया है वर्ग अंतराल, और जो आपसे पूछा है बहुलक का वर्ग पूछा है ना, तो क्या हो जाएगा 20 से 30 होगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा, आप बिना लगाए इसको आसानी से आप आंसर बता सकते हैं। तो 20 से 30 होगा। अब चलिए 20 से 30 देखिए कहाँ पे दिया था, 20 से 30 ये दिया है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला, यानी ये वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। ये आपको क्या है कि यही जो सवाल दिया इसका इंग्लिश दे दिया, ठीक है, तो इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा। अब आपके सामने अगला नंबर जो बहुविकल्पी का लास्ट क्वेश्चन है, 20वां नंबर देखिए क्या है आपका कि माध्य, माध्यक एवं बहुलक के बीच संबंध होता है। तो अभी आपको फार्मूला बताए थे कि बहुलक बराबर होता है 3 गुणे माध्यक माइनस 2 गुणे माध्य। देखिए ये बहुलक बराबर है 3 गुणे माध्य माइनस 2 गुणे माध्य। यहाँ पे कोई चिन्ह होने का मतलब यहाँ पे गुणा रहता है ना, तो गुणा कभी दिखाया जाता है कभी नहीं दिखाया जाता है। इसका मतलब समझिएगा कि यहाँ पे गुणा है, ठीक है। इसका सही जवाब क्या होगा, बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये था आपके टोटल 20 बहुविकल्पी सवाल। इन सवालों को आप एक दो बार जरूर देख के पेपर देने जाइएगा। मैक्सिमम सवाल इस वीडियो से आपके पेपर में आने वाला है। चलिए अगले क्वेश्चन के नंबर के सवालों को देखते हैं। ये आपका खंड ब है, ठीक है, जिसमें आपको विस्तृत उत्तरी प्रश्न दिया है, आप सभी को कराने वाले हैं। बस आप वीडियो को देखते रहें, बहुत सिंपल तरीका से आपको मैं समझाने वाले हैं, ठीक है। देखिए पहला नंबर का सवाल क्या है कि सभी खंड कीजिए। अब यहाँ पे सभी खंड करना है और प्रत्येक दो दो नंबर का है सवाल, देख लीजिए इधर। पहला सवाल आपका है कि यदि 2 कास स्क्वायर 45 अंश माइनस कास यहाँ पे थीटा, ये क्या है आपका थीटा है, तो यहाँ पे थीटा का मान पूछ रहा है कि थीटा का मान क्या होगा। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, ठीक है, बहुत सिंपल है। सवाल को इस प्रकार से यहाँ पे लिखिएगा 2 कास स्क्वायर 45 अंश माइनस 1 बराबर कास थीटा, ठीक है। अब यहाँ पे 2 गुणे कास 45 अंश का मान कितना होता है, तो कास 45 अंश का मान आप सभी को पता है कि 1 बटा के कर्ण 2 होता है। यहाँ पे स्क्वायर तो स्क्वायर कर लेंगे, माइनस 1 कर लेंगे, बराबर कास थीटा। जैसे लगा रहे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में कापी पर लगाइएगा सवाल, ठीक है। 2 गुणे 1 का स्क्वायर करेंगे 1 और कड़ी 2 का स्क्वायर करेंगे तो कड़ी हट जाता है, तो यहाँ पे हो जाएगा 2 माइनस 1 बराबर कास थीटा, ठीक है। देखिए 2 से 2 कट जाएगा आपका, तो 1 बचेगा, 1 माइनस 1 बराबर कास थीटा, ठीक है। और 1 में से 1 गया 0, ये हो जाएगा कास थीटा। अब ये बताइए कि कास के रूप में किसका मान 0 अंश होता है, तो आप सभी को पता है कि कास 90 अंश का मान जो होता है 0 होता है। तो हम 0 की जगह पर क्या लिख सकते हैं, हम 0 के जगह पर कास 90 अंश लिख सकते हैं। अब कास से कास हट जाएगा तो सिर्फ बचेगा यहाँ पे 90 अंश, यहाँ पे बचेगा थीटा। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, थीटा को हो गया 90 अंश, तो ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको लगाना था, ठीक है। समझ में आ गया होगा, बहुत सिंपल सवाल था। इस तरह लगाते हैं टोटल इस पर 2 नंबर आपको एग्जामिनर तुरंत दे देगा, साफ सुथरा बस बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा। अब आपके सामने अगला नंबर है जो बी नंबर का सवाल है कि दो क्रमागत धनात्मक पूर्णांक ज्ञात कीजिए जिनके वर्गों का योग 365 हो। अब यहाँ पे इस सवाल को लगाएंगे, देखिए लगाएंगे कैसे। अब यहाँ पे जैसे बी वाला लगाना है आपको, यहाँ पे पहले मानेंगे ना, जो इस प्रकार का सवाल जब भी मिले तो इसमें मानिएगा। कैसे मानेंगे, माना दो धनात्मक पूर्णांक दिया है तो पहला धनात्मक पूर्णांक मान लीजिए, पहला धनात्मक पूर्णांक, धनात्मक पूर्णांक जैसे लिख रहे हैं इसी तरह आप लोग भी बोर्ड के एग्जाम में लिखिएगा। पूर्णांक क्या है, यक्स है। यहाँ पर क्या करेंगे, दूसरा धनात्मक पूर्णांक मान लेंगे, दूसरा धनात्मक पूर्णांक। तो देखिए दूसरा धनात्मक पूर्णांक क्या मानेंगे, यक्स प्लस 1 मानेंगे। क्या इस क्यों मानेंगे ये, तो देखिए जैसे कोई संख्या लिखते हैं, जैसे मान लीजिए 1 लिखे, 2 लिखे, 3 4 5 6, इस तरह लिखेंगे, धनात्मक है। ये बताइए कि मान लीजिए हम पहला धनात्मक पूर्णांक कह दिए कि ये है, तो दूसरा धनात्मक पूर्णांक 2 होगा, तो 1 में यदि 1 जोड़ेंगे तभी 2 होगा, और 2 के बाद अगला धनात्मक पूर्णांक आपको प्राप्त करना है तो 2 में 1 जोड़ेंगे तभी 3 होगा ना, और 3 में 1 जोड़ेंगे तो 4, 4 में 1 जोड़ेंगे तो 5, 5 में 1 जोड़ेंगे तो 6। यानी कि जो आपका संख्या है उसमें क्या करें, एक एक जोड़ रहे हैं तो अगला धनात्मक पूर्णांक आपको मिल रहा है। इसी प्रकार से यहाँ पहला धनात्मक पूर्णांक यक्स माने हैं तो दूसरा धनात्मक पूर्णांक क्या हो जाएगा, यक्स प्लस 1 हो जाएगा। अब यहाँ पे देखिए आपका इन जिनके वर्गों का योग 365 दिया है, यहाँ लिखेंगे प्रश्नानुसार। क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार, ठीक है।
देखिए प्रश्नानुसार इसका वर्ग, देखिए यहाँ पे लिखा है ना कि जिनके वर्गों का योग 365, तो वर्गों का योग का मतलब यक्स का स्क्वायर प्लस दूसरा क्या है यक्स प्लस 1 का स्क्वायर करेंगे और यहाँ पे हो जाएगा 365। अब इसको हल कर लीजिए। देखिए हल कैसे करेंगे, ये यक्स स्क्वायर का प्लस ये ए प्लस बी का होल स्क्वायर के रूप में फार्मूला है, तो ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस 2ab पे इसका विस्तार कीजिएगा। देखिए ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर मतलब एक का स्क्वायर करेंगे 1 प्लस 2ab मतलब 2x बराबर कितना हो जाएगा 365 हो जाएगा। यक्स स्क्वायर यक्स स्क्वायर जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा 2x square हो जाएगा, प्लस ये कितना हो जाएगा 2x हो जाएगा, ये प्लस 1 है। अब 365 को इधर लाए तो माइनस 365 हो जाएगा, चिन्ह बदल जाएगा ना, और इधर कुछ नहीं बचेगा तो 0 बचेगा। यहाँ पे देखिए 2x square हो जाएगा प्लस 2x हो जाएगा, 365 में से एक घटाए तो कितना हो जाएगा माइनस 364 हो जाएगा ना, बराबर 0। अब देखिए 2 2 2 सब में 2 कॉमन है तो 2 कॉमन ले लीजिए, जब कॉमन लेंगे तो यहाँ पे यक्स स्क्वायर बचेगा प्लस यहाँ से 2 बाहर निकल जाएगा तो यक्स बचेगा माइनस, अब 2 इसमें से निकालना, निकालने का मतलब 2 का भाग दीजिएगा। देखिए 2 1 2 16 हो जाएगा, 2 8 16, 2 दूना के 4, यानी इतना बचेगा बराबर 0 हो जाएगा। इसका मतलब 2 का पक्षांतर कर लेंगे तो x square plus x minus 182 बराबर 0 बटा के 2 हो जाएगा, तो x square plus x minus 182 बराबर 0। अब ये देखिए आपका क्या होगा, द्विघात समीकरण हो गया। अब ये द्विघात समीकरण है तो इसका अब हल करना है आपको, कैसे हल करेंगे देखिए। देखिए आप क्या करेंगे कि इसका यहाँ पे गुणा करके देखते तो 182 आ रहा था, 182। अब यहाँ पे दो ऐसी संख्या सोचना है कि जिसका गुणा करें तो 182 और जोड़ने घटाने पर कितना आना चाहिए, 1 आना चाहिए, ठीक है। तो आप क्या करेंगे 14 और 13 ले लीजिएगा, 14 का 13 में गुणा करके देखिए 182 आएगा, 14 में से 13 घटाएंगे तो यहाँ पे 1 आ जाएगा। तो देखिए इसका विस्तार कैसे करेंगे, यक्स स्क्वायर प्लस यहाँ पर लिखेंगे 14 माइनस 13, यहाँ पे यक्स तो यक्स लिखेंगे माइनस 182 बराबर 0। यहाँ पे देखिए कि यहाँ पे क्या है, यक्स स्क्वायर प्लस 14 यक्स करेंगे तो 14 यक्स माइनस 13 के यक्स में करेंगे 13 यक्स माइनस 182 बराबर 0। अब गुणनखंड कर लीजिए। देखिए इन दोनों पद में देखेंगे तो यक्स का मान है तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस 14 हो जाएगा। ये इन दोनों पदों में देखेंगे तो यहाँ से माइनस 13 का मान है तो यहाँ पे यक्स, जब माइनस चिन्ह बाहर लेते हैं तो अंदर का चिन्ह बदल देते हैं, माइनस है तो प्लस, और 13 का भाग 182 में देंगे तो 14 बार में कट जाएगा बराबर 0। यक्स प्लस 14 यक्स प्लस 14 दो बार लिखा है तो यहाँ पे हो जाएगा यक्स प्लस 14 यक्स प्लस 14 और अगले क्वेश्चन में क्या हो यक्स माइनस 13 बचेगा, यक्स बराबर 0। अब देखिए यहाँ से यक्स का मान ज्ञात करना है तो क्या करेंगे, यक्स प्लस 14 बराबर क्या करेंगे 0 करेंगे। तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका, इसको पक्षांतर करें तो माइनस 14 हो जाएगा, इस साइड आके क्या हो जाएगा माइनस 14 हो जाएगा, ठीक। और यक्स माइनस 13 बराबर कितना है 0, तो यक्स बराबर कितना हो जाएगा आपका 13 हो जाएगा, ठीक। अब देखिए आपको यहाँ पे जो माने हैं क्या माने हैं, धनात्मक पूर्णांक माने हैं, ये तो एक आ रहा है ऋणात्मक में तो ये वाला मान आपको छोड़ देना रहता है, जो धनात्मक में आता है उसे ही आप आंसर लेंगे। तो देखिए यहाँ पे आंसर लिखेंगे लास्ट में कैसे लिखेंगे, आंसर लिख दीजिएगा कि पहला धनात्मक संख्या क्या है, पहला धनात्मक पूर्णांक क्या हो जाएगा, यक्स बराबर 13। ठीक है, तो दूसरा लिखना रहेगा तो दूसरा कैसे लिखेंगे, तो देखिए दूसरा इस प्रकार से लिखिएगा आंसर पे अगले पेज पे। दूसरा धनात्मक पूर्णांक क्या हो जाएगा, दूसरा धनात्मक पूर्णांक, दूसरा धनात्मक पूर्णांक आप क्या माने थे, दूसरा धनात्मक पूर्णांक आप माने थे x plus 1, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, x plus 1 लिखिएगा। क्या लिखेंगे यहाँ पे, दूसरा धनात्मक पूर्णांक x plus 1, x का मान 13 है तो प्लस 1 कर लीजिए 14 हो जाएगा। क्या हो जाएगा, तो पहला धनात्मक पूर्णांक आपका 13 होगा, दूसरा धनात्मक पूर्णांक आपका 14 होगा। तो इस प्रकार से आप बोर्ड के एग्जाम में सवालों को लगाइएगा। ठीक है, आपको समझ में आ गया होगा सवाल। अब देखिए आपके सामने अगला नंबर जो सी वाला है, कैसे लगाना है कि बिंदु यक्स कमा वाई बिंदु 3, 6 और ये देखिए -3, 4 से समदूरस्थ। अभी समदूरस्थ वाला सवाल आपको बताया ना, समदूरस्थ मतलब समान दूरी पर हो तो यक्स और वाई में संबंध आपको ज्ञात करना है। और देखिए इस सवाल को आप लगाएंगे कैसे पेपर में, बहुत ज़्यादा सिंपल होता है, आसानी से आप लगा लेंगे। आप बस सवाल को देखिए, आपको बता रहे हैं पूरे सवालों को। ठीक है, देखिए यहाँ पे क्या है कि बिंदु ये है, बिंदु इतना इतना समदूरस्थ है, मतलब कि ये क्या है आपका, जैसे एक लाइन है, अभी बताए थे ये ए बिंदु है, ये बी बिंदु है, इसके बीच में एक बिंदु पी ले लीजिए, इसका निर्देशांक दिया है 3, 6 और इसका दिया है बी का दिया है -3, 4 और ये बीच में यक्स कमा वाई है, क्या है यक्स कमा वाई है। यानी कहने का मतलब AP के बीच की दूरी और PB के बीच की दूरी आपका क्या है, बराबर है, इसलिए समदूरस्थ का मतलब यही होता है कि बराबर होता है। यक्स और वाई में संबंध आपको ज्ञात करना है। देखिए कैसे ज्ञात करेंगे, इसको क्या करेंगे, x1 मान लेंगे, इसको y1 मानेंगे, इसे x2 मानेंगे, इसे y2 मानेंगे, इसे x3 मानेंगे, इसे y3 मान लेंगे। अब देखिए दो बिंदु का यहाँ पर लिखेंगे, दो बिंदु के बीच की दूरी, बीच की दूरी बराबर फार्मूला क्या होता है, अंडर रूट में x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर। जैसे लगा रहे इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा सवाल। हम जैसे बोर्ड के एग्जाम में लगाना चाहिए उसी प्रकार से यहाँ सवाल लगा के आपको बता रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या होगा कि AP की दूरी, AP की दूरी बराबर PB की दूरी। ठीक है, बहुविकल्पी सवाल लगाते समय स्टेप गायब कर सकते हैं, लेकिन जब लॉन्ग क्वेश्चन लगाना रहे तो स्टेप मत गायब कीजिएगा। देखिए जैसे यहाँ बता रहे हैं उसी तरह आप लगाइएगा। AP के बीच की दूरी मतलब अंडर रूट में यहाँ पे देखिए यह दूरी क्या है, x1 minus x2 क्रम से है, फिर y1 minus y2, तो इसका मतलब x1 में से x2 घटाएंगे, 3 माइनस एक्स का होल स्क्वायर प्लस 6 माइनस वाई का होल स्क्वायर कर लेंगे बराबर अंडर रूट में, ठीक है। X1 minus x2। अब देखिए इसमें से इसको घटाएं तो अब अगला क्या है कि इस पर क्रम से लगाएंगे, यानी x में से -3 घटाएंगे। तो देखिए x minus है तो ये फार्मूला माइनस होता है, लेकिन यहाँ माइनस दिया था, माइनस माइनस क्या कर देगा, इसको प्लस कर देगा, यहाँ पे स्क्वायर तो स्क्वायर कर लीजिए, प्लस y1 के जगह पे y minus 4 का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब जैसे ही स्क्वायर हो जाएगा तो अब लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग लेने पर, जब तक ये कर्ण हटेगा नहीं तब तक आप सवाल हल नहीं कर सकते हैं। लिखेंगे दोनों पक्षों का वर्ग लेने पर, दोनों पक्षों का वर्ग लेने पर। इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगाइएगा, ठीक है। देखिए क्या करेंगे, यहाँ पे 3 माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस 6 माइनस वाई का होल स्क्वायर, यहाँ पे क्या करना है, वर्ग लेना है, तो ये करड़ी में क्या करेंगे, इस तरह वर्ग ले लेंगे, बराबर रूट में कितना है, यक्स प्लस 3 का स्क्वायर प्लस वाई माइनस 4 का स्क्वायर, यहाँ पे वर्ग कर लीजिए, हो गया वर्ग। वर्ग कर जैसे ही करेंगे तो एक करड़ी हट जाएगा, तो यहाँ बचेगा 3 माइनस एक्स का स्क्वायर प्लस 6 माइनस वाई का स्क्वायर बराबर यक्स प्लस 3 का स्क्वायर y minus 4 का स्क्वायर कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर कर लीजिए, हो गया। अब देखिए इतना करने के बाद आपको क्या करना है, बस एक चीज़ ध्यान दीजिएगा, आप आसानी से लगा सकते हैं। बस आपको एक फार्मूला याद होना चाहिए जो बताने जा रहे हैं, उस फार्मूला पे ध्यान दीजिए, ठीक है। देखिए आपको क्या, जब यक्स प्लस माइनस और प्लस में आता है तो आपको एक फार्मूला पता होना चाहिए। देखिए ए प्लस बी का होल स्क्वायर का फार्मूला क्या होता है, a square plus b square plus 2ab, एक फार्मूला ये होता है। अगला फार्मूला आपका क्या होता है कि ए माइनस बी होता है, ए माइनस बी का स्क्वायर, यानी देखिए a square plus b square, यहाँ पे माइनस रहता है तो बस यहाँ पे माइनस 2ab। दोनों फार्मूले, ये फार्मूला एक फार्मूला एकदम सेम होता है। बस क्या होता है, यदि यहाँ पे प्लस है तो यहाँ पे प्लस लेंगे, यहाँ पे माइनस है तो सिर्फ इसके साथ माइनस ले लेंगे और फार्मूला वही होता है। इसी फार्मूला पे क्या करेंगे, इन सब का विस्तार करेंगे, ठीक है। तो चलिए इसका विस्तार कर लेते हैं। तो देखिए ए माइनस बी का होल स्क्वायर मतलब ए का स्क्वायर, यहाँ क्या करेंगे, ए का स्क्वायर मतलब तितली के 9 plus x square minus 2 तो दूध 6x हो जाएगा, प्लस इसी तरह 6 का स्क्वायर करेंगे 36 और प्लस वाई का स्क्वायर करेंगे वाई स्क्वायर। इसके बाद क्या हो जाएगा, माइनस, देखिए माइनस है तो माइनस लेंगे, 2ab मतलब 2 6 12 वाई, ठीक है। ये इसका विस्तार हुआ। अब इसका विस्तार कर लेते हैं। देखिए ए का स्क्वायर मतलब यक्स स्क्वायर प्लस 3 का स्क्वायर 9 हो जाएगा, प्लस 2 3 6 एक्स हो जाएगा, प्लस इसका विस्तार कीजिए वाई स्क्वायर, ये प्लस 4 चौक को 16 हो जाएगा, ये देखिए माइनस 2 चौक को 2 चौक 8 वाई हो जाएगा। इस तरह विस्तार कर लीजिएगा। विस्तार करने के बाद ध्यान दीजिए, आप देखिए क्या करना है, यक्स स्क्वायर इधर है, यक्स स्क्वायर प्लस प्लस में जो मान सही से रहेगा काट दीजिएगा, प्लस 9 है प्लस 9 तो ये इससे कट जाएगा। अब देखिए कौन सा कट रहा है, ये माइनस 36 है प्लस है तो ये तो कटेगा नहीं, ये प्लस 36 है और इधर प्लस दिया नहीं है, ये प्लस वाई स्क्वायर है तो देखिए प्लस वाई स्क्वायर जो चिन्ह के साथ में एकदम मान बराबर होगा उससे उसको काट दीजिएगा। अब देखिए आपका बच कितना रहा है, 6x plus 36 minus 12y बराबर इधर से 6x बच रहा है, ये कितना बच रहा है प्लस 16 माइनस 8y बच रहा है। अब क्या करेंगे, जितने x वाला पद एक साइड और मतलब अक्षर वाले पद को एक साइड कर लीजिए। देखिए माइनस 6x minus 12y, इधर 6x इधर कर देंगे माइनस 6x, ये माइनस है तो इधर आके प्लस 8y हो जाएगा बराबर, यहाँ पे 16 बच रहा है तो यहाँ प्लस 36 है, इसका पक्षांतर तो माइनस 36 हो जाएगा। अब इसको घटा के हल कर लीजिए। देखिए ये माइनस 6x ये माइनस 6x, तो माइनस माइनस रहता जोड़ते तो माइनस कितना हो जाएगा 6 6 12x, ये माइनस 12 ये प्लस है तो घटाएंगे तो माइनस कितना बचे 4y बराबर, ये घटाएंगे 36 में 16, ये 6 में 6 गया 0, 3 में से गया तो माइनस 20 हो जाएगा। अब क्या करेंगे, इन सबको उठा के इस साइड कर लेंगे, ठीक है। देखिए इसको उठा के इधर जब हम करते हैं तो क्या होगा, देखिए या यहाँ पे क्या करते हैं कि देखिए 12 और 4 में से कितना कॉमन है, 4 कॉमन है ना, तो माइनस 4 कॉमन ले लेते हैं। जब माइनस 4 कॉमन लेंगे तो 3x हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा, जब माइनस बाहर लेंगे तो ये माइनस है तो प्लस हो जाएगा, यहाँ से 4 निकल गया बाहर तो y बचेगा, यहाँ माइनस 20 है, यहाँ से होगा 3x plus Y बराबर माइनस 20, ये गुणा में तो पक्षांतर करेंगे तो माइनस 4 नीचे आ जाएगा, माइनस माइनस करके 4 के 4 4 5 20 हो जाएगा। 3x plus Y बराबर कितना हो गया, 5 हो गया। तो अब देखिए क्या करेंगे, 5 को इधर कर लेंगे, 3x plus Y, 5 इधर आ गया तो माइनस 5 आ जाएगा बराबर 0 आ जाएगा, और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। यानी x और y में जो संबंध आया है यही आपका क्या होगा, आंसर होगा। तो इस प्रकार से इस सवाल को आपको बोर्ड के एग्जाम में लगाना रहेगा, ठीक है। तो जैसे बताएं इसी तरह बोर्ड के एग्जाम में लगाने का प्रयास कीजिएगा, आपको जितने नंबर का ये प्रश्न रहेगा टोटल पूरे प्रश्न का नंबर मिलता है, ठीक है। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। अगला नंबर देखिए डी वाला, देखिए कि एक लंबवृत्तीय शंकु के आधार की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर, ऊंचाई 12 सेंटीमीटर, शंकु की तिर्यक ऊंचाई ज्ञात कीजिए। तो देखिए इस सवाल में जो डी वाला सवाल है, आप क्या करेंगे, यहाँ पे त्रिज्या दिया है, क्या दिया है, त्रिज्या। त्रिज्या का मतलब होता है कि आर का मान यहाँ पे दे दिया है 3.5 सेंटीमीटर, ठीक है, इतना दिया है। फिर ऊंचाई दिया है, ऊंचाई का मतलब होता है कि एच का मान आपका कितना है, 12 सेंटीमीटर।
12 सेंटीमीटर है। शंकु की तिर्यक ऊंचाई, देखिए तिर्यक ऊंचाई कहता है तो तिर्यक ऊंचाई बराबर फार्मूला क्या होता है, तिर्यक ऊंचाई को यल से दिखाते हैं, यल बराबर होता है अंडर रूट में r square plus h square, जो कि आप सभी को यह फार्मूला कई बार बता चुके हैं। देखिए अंडर रूट में आर का मान क्या है 3.5 स्क्वायर है, तो यहाँ पे स्क्वायर कर लेंगे। एच की जगह पर 12 है तो 12 का स्क्वायर कर लीजिए, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान दीजिए कि 3.5 का स्क्वायर का मान कितना होता है, तो 3.5 का स्क्वायर का मतलब होता है कि 3.5 गुणे 3.5, तीन बार आप गुणा करके देख लीजिएगा, इसका होता है 1225, ठीक है, दो अंक पे दशमलव लग जाएगा। इसी तरह 12 का स्क्वायर हो जाएगा 144, ठीक है। अब यहाँ से क्या करेंगे कि 12.25 को 144 में जोड़ेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा, यहाँ पे देखिए 2 25.4 2 6 और 4 1 5, यानी कि 156.25 हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे ध्यान दीजिए इस सवाल को कैसे लगाएंगे, तो पहले देखिए 156 है, दशमलव हटा देंगे तो दशमलव दो अंक पे, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा 100 हो जाएगा। दशमलव का स्थान पे एक ले लेंगे, दो अंक पे है तो दो अंक पे जीरो लग जाएगा, दो को जीरो लग जाएगा। अब 15,625 का वर्गमूल आप सभी को कई बार बताएं तो 125 होता है, और 100 का वर्गमूल कितना होता है 10 हो जाता है, तो एक जीरो है तो एक अंक पे दशमलव लग जाएगा, यानी कि 12.5 सेंटीमीटर हो जाएगा। और यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप गुणा करके भी जान सकते हैं गुणा करने पर कितना आ रहा है। यहाँ पे 3.5 का स्क्वायर आप याद रख सकते हैं, तो डायरेक्ट आप स्क्वायर भी रख सकते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 12.5 सेंटीमीटर क्या हो जाएगा उसकी तिर्यक ऊंचाई हो जाएगा, ठीक है। आपको समझ में आ गया होगा। चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल है जो ई नंबर का है, यह भी आपका 2 नंबर का है। देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, यहाँ पे दिया है कि बिंदु ए कामा बी और माइनस ए कामा माइनस बी के बीच की दूरी ज्ञात कीजिए। अब देखिए इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे, बहुत ज़्यादा सिंपल है। अभी दूरी वाले फार्मूला कई सवाल आपको बताए हैं, ठीक है। यहाँ पे देखिए दिया है कि ए कामा बी और माइनस ए कामा माइनस बी है। अब क्या कीजिएगा कि x1 मान लीजिए कि इसे y1, इसे x2, इसे y2, बीच की दूरी कराए तो दो बिंदु के बीच की दूरी वाला फार्मूला लिख लीजिए। दो बिंदु के बीच की दूरी बराबर अंडर रूट में क्या होता है x1 minus x2 का whole square plus y1 minus y2 का होल स्क्वायर, ठीक है। अब क्या करेंगे कि यहाँ पे बस मान रख लीजिए, जहाँ पे जो मान है वहाँ पे रख लीजिए। अब क्या करें x1 का मान a minus x2 का मान, देखिए माइनस है तो माइनस माइनस क्या कर प्लस कर देगा, a square हो जाएगा। y1 का मान कितना है तो y1 का मान है b minus y2 का मान माइनस में b है तो माइनस माइनस इसको प्लस कर देगा, ये b का स्क्वायर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे ए कितना हो जाएगा 2a का स्क्वायर हो जाएगा, यहाँ b भी है तो 2b का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए आपको क्या करना है, 2 का स्क्वायर करें 2 दूना के 4 ए स्क्वायर हो जाएगा, इसे 2 दूना के 4 बी स्क्वायर हो जाएगा। तो अब देखिए क्या है कि दोनों में 4 कामन है तो 4 कामन ले लीजिए, तो यहाँ पे हो जाएगा A square plus B square. अब ध्यान से देखिए कि 4 क्या है कि 4 का वर्गमूल तो निकल जाएगा, 4 का वर्गमूल 2 होता है तो 2 बाहर निकल जाएगा अंडर रूट में, A square plus B square ये आपका अंदर रहेगा और यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। देखिए कितना छोटा सा सवाल, सिंपल सा था और ये सवाल आपके बोर्ड के एग्जाम में 2 नंबर का दिया था, ठीक है, आपके सामने है और इसमें से मैक्सिमम सवाल आपको देखने के लिए मिलेगा। अब चलिए अगले नंबर के सवाल को देखते हैं। देखिए आपके सामने अगला नंबर का सवाल क्या है और इसे आप कैसे लगाएंगे। देखिए निम्न सारणी से माध्य ज्ञात कीजिए। तो अभी आपको माध्य निकालना बताए हैं, तो इस सवाल को आप कैसे लगाएंगे आपको बता चुके हैं, ठीक है। अभी बहुविकल्पी सवाल बता रहे थे तो आपको बार बार कह रहे थे कि जो माध्य वाला सवाल रहता है 2 नंबर या 4 नंबर में पूछता रहता है। आपको क्या करते हैं कि ये होमवर्क में दे देते हैं, ठीक है। इस सवाल को आप लगा के कमेंट बॉक्स में ज़रूर इसका आंसर दीजिए कि इसका माध्य कितना होगा, ठीक है, आप ज़रूर दीजिएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे जितने भी आपके इंपॉर्टेंट सवाल आपको कराए हैं, जो शेष सवाल बच रहे हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में करा देंगे। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने दोस्तों के पास अधिक से अधिक वीडियो को शेयर करें। और फ्रेंड्स एक बात बता दें कि आपका 22 फरवरी से जो एग्ज़ाम स्टार्ट होने वाला है, आप सभी के लिए जितने भी इम्पोर्टेंट सवाल है, जितने भी वायरल क्वेश्चन हैं और जितने भी वायरल पेपर हैं वो सभी आपको संपूर्ण हल करा रहे हैं, उन सभी को आप ज़रूर देखिए। यदि अभी तक नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट से जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है।